नमस्कार, हिंदी आचार्य चैनल पर आपका स्वागत है। इस सीरीज में हम विज्ञान पढ़ रहे हैं, हिंदी माध्यम से विज्ञान पढ़ रहे हैं, cbse की कक्षा छठी का विज्ञान पढ़ रहे हैं हम। आज हम पढ़ेंगे अध्याय चार, वस्तुओं के समूह बनाना, ग्रुप्स बनाना। तो 4.1 में जैसे कि हमारे चारों ओर की वस्तुएं अनेक प्रकार के पदार्थों से बनी हैं, हम जानते ही हैं कि वस्तुएं अलग-अलग चीजों से बनी होती हैं। किसी एक पदार्थ का उपयोग बहुत सी वस्तुओं के निर्माण में किया जा सकता है। कोई एक वस्तु एक ही पदार्थ से बनी हो सकती है अथवा उसे विभिन्न पदार्थों से भी बनाया जा सकता है। विभिन्न पदार्थों के जो गुण होते हैं वे भी भिन्न-भिन्न होते हैं। 4.2 पदार्थों के गुण। ऐसे पदार्थ जिन्हें काटने या रगड़ने पर वे अंदर से चमकीले या द्युतिवान निकलते हैं, ऐसे पदार्थ अधिकतर धातुएं होती हैं। धातुओं की जो द्युति है वह ऊपरी सतह से समाप्त हो जाती है वायु और नमी के कारण, इसलिए उन्हें नया काटने पर ही उनकी चमक दिखाई देती है। कोमलता, यह भी एक गुण है। ऐसे पदार्थ जिन्हें संपीड़ित किया जा सके या खरोचा जा सके वे कोमल पदार्थ कहलाते हैं, सॉफ्ट मटेरियल्स। उदाहरण जैसे कि रुई सॉफ्ट होती है, कोमल होती है, स्पंज सॉफ्ट होता है, कोमल होता है। और कठोरता, यह भी एक गुण है। ऐसे पदार्थ जिन्हें संपीड़ित करना कठिन है उनको कठोर पदार्थ कहा जाता है। कठोर पदार्थ हम जानते हैं, उदाहरण जैसे कि लोहा एक कठोर पदार्थ है। फिर ऐसे पदार्थ जिन्हें जल में पूरी तरह से लुप्त हो जाएं या घुल जाएं उन्हें विलेय कहा जाता है। जैसे कि नमक पानी में पूरी तरह से लुप्त हो जाता है, ऐसी चीनी है। और ऐसे पदार्थ जो जल में बार-बार विलोड़ित, बार-बार घोलने पर भी वो जल में नहीं घुलते, उन्हें अविलेय कहा जाता है। जैसे कि रेत बार-बार घोलने पर भी नहीं घुलती। फिर कुछ द्रव, कुछ लिक्विड भी ऐसे होते हैं जो जल में विलेय हो जाते हैं, जल में घुल जाते हैं, जैसे कि नींबू का रस जल में घुल जाता है। और इसके साथ ही कुछ ऐसे द्रव होते हैं जो जल में अविलेय होते हैं, जो उस जल में घुलते नहीं, जैसे कि नारियल का तेल, सरसों का तेल, कोई भी तेल हो वह जल में घुलता नहीं है, वह अविलेय रहता है। इसी प्रकार कुछ गैसें भी जल में विलेय रहती हैं। कुछ गैसें ऐसी होती हैं जो जल में घुल जाती हैं, जैसे कि उदाहरण जल में विलीन ऑक्सीजन गैस, जो कि जल में रहने वाले जंतुओं और पौधों के जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये ऑक्सीजन गैस से ही जल में रहने वाले जंतु सांस लेते हैं। अब देखते हैं कि वस्तुएं जल में डूब सकती हैं और तैर सकती हैं। ये कौन सी वस्तुएं हैं जो डूबती हैं और तैरती हैं? जैसे कि कुछ वस्तुएं जल में तैरती हैं, जैसे कि पानी पर गिरा हुआ सूखा पत्ता, वह पानी के ऊपर तैर रहा है। जबकि कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जो जल में डूब जाती है, जैसे कि पत्थर को हम पानी के ऊपर फेंकेंगे तो वह डूब जाएगा।
और पारदर्शिता पारदर्शिता भी एक गुण है पदार्थों का। ऐसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तुओं को देखा जा सकता है, उन्हें पारदर्शी पदार्थ कहते हैं। जैसे कि कांच के आर पार हम देख सकते हैं, जल के आर पार देखा जा सकता है, वायु तो पारदर्शी है ही। इसके साथ कुछ ऐसे प्लास्टिक भी होते हैं जिनके हम आर पार देख सकते हैं, तो ये पारदर्शी पदार्थ हैं जिनके आसपास देखा जा सकता है। और ऐसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तुओं को देखा नहीं जा सकता, उन्हें अपारदर्शी कहते हैं। जैसे कि लकड़ी का बक्सा, धातु का डिब्बा, कोई भी चीज़ हो, ऐसी चीज़ जिसके आर पार नहीं देखा जा सकता दूसरी जगह पर, उसे अपारदर्शी पदार्थ कहा जाता है। और ऐसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तुओं को देखा जा सकता है परंतु बहुत स्पष्ट नहीं देखा जा सकता, मतलब कुछ कुछ दिखता है उस उनके आर पार, लेकिन क्लियरली नहीं दिखता, स्पष्ट नहीं दिखता, ऐसे पदार्थ को हम पराभासी पदार्थ कहते हैं। उदाहरण के लिए एक कागज जिसमें तेल का धब्बा है, उसके आर पार हम देख सकते हैं लेकिन बिल्कुल स्पष्ट नहीं देख सकते, तो वह पराभासी पदार्थ हुआ। पदार्थों को समूहों में रखने की आवश्यकता क्यों पड़ती है? हम पदार्थों का समूहन इसलिए करते हैं ताकि उन्हें आसानी से ढूंढा जा सके, यानी कि एक जैसे जो पदार्थ है उन्हें एक साथ रख दिया ताकि उन्हें ढूंढने में आसानी रहे हमें। और इसी प्रकार जो पदार्थों को समूह में रखने से उनके गुणों का अध्ययन करना भी सुविधाजनक बन जाता है। तो आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हिंदी आचार्य।